Hello guys, welcome to current upgrade. Current upgrade में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जो पोरोसिटी के ऊपर के प्रॉब्लम रहते हैं उसका एक आज हम एग्जांपल देखेंगे कि उस टाइप के प्रॉब्लम अपन कैसे सॉल्व कर सकते हैं। उससे पहले अभी तक आपने करंट Upgrade को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दीजिए और उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो लेटेस्ट वीडियो आता है करंट Upgrade के द्वारा वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं अपना एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल क्या है? A soil sample A and B having a void ratio 0.5 and 0.7 and respectively 1.5 meter cube of soil sample A and 1.7 meter cube of soil sample B are mixed to form sample C having volume 3.2 meter cube. Which of the following correctly represent the porosity of C? तो इसकी पोरोसिटी निकालना है अपने को। तो सबसे पहले अपन यहाँ पे गिवन डाटा लिख लेते हैं कि हमें क्या, हम, हमारे पास क्या है, एक सॉइल सैंपल ए है और एक सॉइल सैंपल बी है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं सॉइल ए, ओके, तो इसको वन लिख लेते हैं यहाँ पे। तो इसका क्या दिया है अपने पास, वॉइड रेशो मतलब ई वन दिया है ज़ीरो पॉइंट फाइव और उसके बाद में यहाँ पे उसका वॉल्यूम भी दिया है वन पॉइंट फाइव मीटर क्यूब, तो we one लिख लेते हैं वन पॉइंट फाइव मीटर क्यूब। उसके बाद में सेम सॉइल बी भी दिया है, सॉइल बी इसका वॉइड रेशो कितना दिया है अपने को ई टू ज़ीरो पॉइंट सेवन और इसका we to दिया है वन पॉइंट सेवन मीटर क्यूब, ये यहाँ पे। ओके, अभी हमें क्या बोला गया है कि अगर हम soil sample A plus B को अगर मिक्स करते तो हमें क्या मिलता है, सी मिलता है। अगर हमने सॉइल सैंपल ए और बी को मिक्स किया तो हमें क्या मिलता है, सी मिलता है, और उसका वॉल्यूम क्या है, three point two metre cube है। तो हमें क्या निकालना है, उसकी क्या निकालना है, पोरोसिटी निकालना है। क्या निकालना है, पोरोसिटी। तो उससे पहले उसके लिए तो हमें उसके लिए वॉइड रेशो लगेगा। तो यहाँ पे मैं सॉइल सी लिखता हूँ, इसका हमारे पास we three है, कितना है थ्री पॉइंट टू मीटर क्यूब। हमें, हमें यहाँ पे ई थ्री भी निकालना है और क्या निकालना है, पोरोसिटी भी निकालनी है। ये क्या है, वॉइड रेशो है। तो, तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, वी एस एम निकालते हैं, ठीक है, the solid in a soil one, क्या लिखते हैं, the solids in a soil one. तो इसको क्या करते हैं हम, वी एस एन करते हैं। तो वी एस एम क्या हुआ, V one plus one plus E one. तो यहाँ पे क्या हो गया, we one की वैल्यू क्या है one point five plus one plus zero point five, ये क्या हुआ है वन मीटर क्यूब। ऐसे सिमिलरली हम सॉइल, ये क्या हुआ सॉइल ए के लिए हुआ, सिमिलरली हम सॉइल बी के लिए भी निकाल लेते हैं वी एस टू, ये क्या हुआ V two plus one plus E two.
यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ जाएगा, we to की वैल्यू पुटअप करो, one point seven plus one plus E two की वैल्यू पुटअप करो, ई टू की वैल्यू क्या है ज़ीरो पॉइंट सेवन, तो इसको अगर मैं कैल्शियम में डालता हूँ तो क्या मुझे क्या मिलता है वन मीटर क्यूब। तो अभी क्या करना है हमें, इसको आगे सॉल्व करना है, ठीक है, सॉरी वन मिनट। तो आगे क्या मिलता है हमें, टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स, क्या of soil C, V S three क्या मिल जाता है, V S one plus V S two, मतलब वन प्लस वन क्या हो जाएगा यहाँ पे टू हो जाएगा, कितना टू मीटर क्यूब। उसके बाद में volume of voids in soil C, volume of voids in a soil C, तो वॉल्यूम ऑफ हमें वॉइड्स निकाले सॉइल सी में, तो ये क्या हो गया दो मीटर क्यूब हो गया। हमारे पास करंट वॉल्यूम है कितना है we three है जो कि थ्री पॉइंट टू था, और यहाँ पे वी एस थ्री निकल गया है। तो अगर मैं थ्री में से टू माइनस करता हूँ, थ्री पॉइंट टू में से टू माइनस करता हूँ तो हमें यहाँ पे वन पॉइंट टू मिल जाता है वी वी. तो यहाँ से पोरोसिटी निकल जाती है अपनी। पोरोसिटी क्या है, N equals to V V upon V three, मतलब one point two upon three point two, ये क्या हो गया ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव हो गया। इसी तरह से पोरोसिटी को कैलकुलेट किया जाता है। एक सिंपल सा प्रॉब्लम था ये, जो कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा होपफुली। अगर आपको कोई कमेंट, कमेंट में करना है, कुछ डाउट अपने बताना है तो मुझे बता सकते हैं। तो that's it for today, have a good day, bye bye.